प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ आप सभी तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति भी आप सबका उत्साह कायम होगा। बच्चों, आज हम आठवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय ग्यारह, बल और दाब पढ़ेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इसके बारे में आप क्या जानते हैं। हम जानते हैं वस्तुएँ गति करती हैं और ये गति किस प्रकार होती है। हमने ये भी पढ़ा है कि पवन और तूफान जब तेज़ आते हैं, चक्रवात होते हैं, तो वो घरों की छतों को अपने साथ क्यों उड़ा कर ले जाते हैं। हमने ये भी पढ़ा है कि वस्तुएँ गति करते समय अपनी दिशा परिवर्तित करती है। हमें यह भी पता है कि वस्तुएँ गति करते समय अपनी गति को बढ़ा भी सकती हैं और कम भी कर सकती हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं कि इस अध्याय में आज हम क्या पढ़ेंगे। इस अध्याय में हम पढ़ेंगे बल, बल के प्रकार, बल क्या-क्या कर सकता है, दाब, वायुमंडलीय दाब। तो चलिए बच्चों, इन सभी के बारे में अब हम एक-एक कर पढ़ना शुरू करते हैं। बल किसे कहते हैं? बच्चों, हम बल का दैनिक जीवन में उपयोग करते हैं। दरवाज़ा खोलते समय, साइकिल चलाते समय या फिर किसी चीज़ को ऊपर उठाते समय बल की आवश्यकता होती है। लेकिन यह बल है क्या? मान लीजिए एक गेंद मैदान में विराम अवस्था में है। यदि एक खिलाड़ी इस गेंद को दूसरे खिलाड़ी की ओर धकेलता है तो वह गेंद को अपने मित्र की ओर ठोकर मारेगा और जब वह ठोकर मारता है तो इसका अर्थ है कि उसने गेंद पर बल लगाया। आपका मित्र खिलाड़ी भी बल लगाकर गेंद को या तो रोक लेगा या उसे आगे की तरफ धकेल देगा। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए आप अपने कंप्यूटर टेबल को किसी एक स्थान से किसी दूसरे स्थान तक धकेल कर ले जाना चाहते हैं।
इस काम को करने के लिए आप कंप्यूटर टेबल को धकेल कर पॉइंट ए से पॉइंट बी तक ले जाएँगे। इसका अर्थ भी यह है कि आप इस कंप्यूटर टेबल पर बल लगा रहे हैं। यहाँ धकेला जाना बल लगाने का ही एक तरीका है। यदि आप कोई वस्तु मेज से ऊपर उठा रहे हैं तो इसका भी अर्थ है कि आप ऊपर उठाने के माध्यम से बल लगा रहे हैं। तो बच्चों, ठोकर मारना, रोकना, धकेलना या ऊपर उठाना, यह सब बल है। विज्ञान में किसी भी वस्तु के ऊपर लगने वाले धक्के या खिंचाव को बल कहा जाता है। यह बल दो वस्तुओं की परस्पर अन्योन्य क्रिया के कारण लगता है। यदि हम पिछला उदाहरण लें तो जब एक खिलाड़ी गेंद को दूसरे खिलाड़ी तक पहुंचाने के लिए ठोकर मारकर उसके साथ क्रिया करता है और दूसरा खिलाड़ी उस गेंद को पकड़ता है। दूसरे उदाहरण में जब आप कंप्यूटर टेबल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए उसे धकेलते हैं तो आप उसके साथ क्रिया करते हैं। तो बच्चों, इन उदाहरणों से यह नतीजा निकलता है कि बल लगाने के लिए कम से कम दो वस्तुओं में परस्पर अन्योन्य क्रिया होनी आवश्यक है। आइए बच्चों, अब हम पढ़ते हैं बल के प्रभाव। आओ बच्चों, पता करें कि जब किसी वस्तु पर बल लगता है तो क्या-क्या परिवर्तन हो सकते हैं। बल किसी वस्तु के आकार, गति और गति की दिशा में परिवर्तन ला सकता है। किसी गुब्बारे में हवा भरकर उसे दबाइए। आप देखेंगे कि जब हम गुब्बारे में हवा भरते हैं तो इसके आकार में परिवर्तन आता है। इसी प्रकार किसी गरम या ठंडी लोहे की पत्ती को हथौड़े से पीटें तो यह मुड़ जाएगी। इन उदाहरणों से हम यह परिणाम निकाल सकते हैं कि बल किसी भी वस्तु की आकृति में परिवर्तन कर सकता है।
बच्चों, विराम अवस्था में पड़ी हुई किसी भी वस्तु को बल लगाने से वह गतिशील हो जाती है। जैसा कि आपने मैदान में देखा है, फुटबॉल खेलते समय जब एक रुकी हुई बॉल को एक खिलाड़ी ठोकर लगाता है तो वह बॉल गतिशील हो जाती है। तो बल लगाने से वस्तु की स्थिति में परिवर्तन हुआ। गति करती हुई वस्तु बल लगाने से विराम अवस्था में आ जाती है। जब कोई क्रिकेटर तेजी से आती हुई बॉल को कैच करता है तो वो बॉल विराम अवस्था में आ जाती है। तो इस प्रकार
बल किसी वस्तु की गति की स्थिति में परिवर्तन लाता है।
इसी प्रकार बल किसी वस्तु की गति की दिशा भी बदल सकता है। हॉकी खेलते समय हम हॉकी के साथ गेंद को धक्का देकर इसकी दिशा बदलते हैं। बच्चों, बल किसी वस्तु की चाल में भी परिवर्तन ला सकता है। मान लीजिए कि आप साइकिल चला रहे हैं। यदि आपका दोस्त साइकिल को धक्का लगाए तो साइकिल की चाल तेज हो जाएगी। तो इन सभी उदाहरणों से हम यह परिणाम निकालते हैं कि बल किसी वस्तु को विराम अवस्था से गति में ला सकता है, किसी गतिशील वस्तु की चाल में परिवर्तन कर सकता है, किसी गतिशील वस्तु की दिशा में परिवर्तन कर सकता है, वस्तु की आकृति में भी परिवर्तन कर सकता है। संपर्क बल। हम जानते हैं कि बल दो वस्तुओं की अन्योन्य क्रिया के कारण लगता है, लेकिन यह दो वस्तुएँ अन्योन्य क्रिया किस प्रकार करती हैं? इस अन्योन्य क्रिया के साथ बल दो प्रकार से लग सकते हैं, संपर्क बल और असंपर्क बल। सबसे पहले हम संपर्क बल के बारे में जानेंगे। संपर्क बल लगाने के लिए दो वस्तुओं का आपस में संपर्क में होना आवश्यक है।
मान लीजिए कि आपको प्यास लगी है और आपके सामने मेज़ के ऊपर पानी का भरा हुआ गिलास रखा है। अपनी प्यास बुझाने के लिए आपको मेज़ से गिलास उठाकर मुँह तक ले जाना पड़ेगा। इसका अर्थ है कि आपने गिलास पर बल लगाया। आप गिलास को हाथ में पकड़कर अपने मुँह तक लेकर गए। आपके हाथ और गिलास के बीच सीधा संपर्क है, इसलिए बच्चों यह बल संपर्क बल है। हमने सबसे पहले उदाहरण में भी देखा कि जब आप अपने मित्र को बॉल पास करते हैं तो ऐसा करने के लिए आपको बॉल को ठोकर मारनी पड़ेगी, अर्थात आपके पैर का आपके बॉल के साथ संपर्क होगा। इसी प्रकार जब आपका मित्र अपने पैर के साथ बॉल को रोकेगा तो उसके पैर और बॉल के बीच भी संपर्क हुआ। तो बच्चों, यह बल संपर्क बल है। इन उदाहरणों में हमारे शरीर के किसी भाग ने किसी वस्तु के साथ संपर्क कर कर बल लगाया। यह बल हमारे शरीर की मांसपेशियों के द्वारा लगाया जाता है, क्योंकि हमारी मांसपेशियों के क्रिया के स्वरूप यह बल लग रहा है, तो इस प्रकार लगने वाले बल को पेशीय बल कहा जाता है। विभिन्न पशु भी शारीरिक क्रियाओं को करने के लिए पेशीय बल का उपयोग करते हैं। आपने देखा ही होगा, बैल, घोड़े, गधे या ऊंट जैसे पशु हमारे लिए अलग-अलग कार्य करते हैं। इन कार्यों को करने के लिए वह पेशीय बल का उपयोग करते हैं। जैसे गाड़ी खींचने के लिए उन्हें आगे लगाया जाता है, तो यहाँ पर यह जीव अपने पेशीय बल के द्वारा ही इस गाड़ी को खींचते हैं, क्योंकि पेशीय बल तभी लगेगा जब पेशियां किसी वस्तु के संपर्क में हों, इसलिए इसे भी संपर्क बल कहते हैं। आइए बच्चों, अब हम एक और संपर्क बल के बारे में जानते हैं। यह है घर्षण बल।
जब आप किसी गेंद को मैदान पर धकेलते हैं तो आप देखते हैं कि थोड़ी देर बाद बॉल अपने आप जाकर रुक जाती है। साइकिल चलाते समय जब हम पैडल मारना बंद कर देते हैं तो धीरे-धीरे साइकिल की गति कम हो जाती है और अंत में यह रुक जाती है। तो बच्चों, इन दोनों उदाहरणों में वस्तु की गति में परिवर्तन का कारण घर्षण बल है। यहाँ फर्श और गेंद के बीच लगने वाला घर्षण बल ही है जो गेंद को गतिशील अवस्था से विराम अवस्था में ले आता है। घर्षण बल सदैव गति की दिशा के विपरीत दिशा में लगता है। क्योंकि घर्षण बल दो सतहों के संपर्क के कारण उत्पन्न होता है, इसलिए यह भी संपर्क बल का ही उदाहरण है। आइए बच्चों, अब हम कुछ असंपर्क बलों के बारे में पढ़ते हैं। आपने चुंबक तो देखे ही होंगे। एक छड़ चुंबक लीजिए और इस छड़ चुंबक के निकट एक लोहे की कील रखिए। छड़ चुंबक को धीरे-धीरे लोहे की कील के नज़दीक लेकर जाइए। ध्यान रखिए कि हमें इन दोनों को आपस में संपर्क में नहीं लाना है। आप देखेंगे कि कील अपने आप गति कर छड़ चुंबक के साथ चिपक जाएगी। इसका क्या अर्थ हुआ? इसका अर्थ है कि चुंबक ने बिना संपर्क किए कील को अपनी ओर आकर्षित कर लिया। छड़ चुंबक के द्वारा लगाया गया यह बल चुंबकीय बल कहलाता है, क्योंकि यहाँ पर चुंबक और कील के बीच किसी प्रकार का संपर्क नहीं था, इसलिए चुंबकीय बल असंपर्क बल का उदाहरण है। आइए हम एक और उदाहरण देखते हैं। एक गेंद को बल के साथ ऊपर की तरफ उछालिए। आप देखेंगे कि थोड़ी दूर ऊपर जाकर यह गेंद अपने आप ही नीचे पृथ्वी की ओर गिरने लगती है।
इससे स्पष्ट है कि गेंद की गति की अवस्था में परिवर्तन होता है। सभी वस्तुएँ पृथ्वी की ओर इसलिए गति करती हैं क्योंकि पृथ्वी उन्हें अपनी ओर आकर्षित करती है। पृथ्वी के द्वारा लगाए गए इस बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहा जाता है। यह बल भी असंपर्क बल का ही उदाहरण है। अब हम एक और असंपर्क बल के बारे में पढ़ेंगे। दो गुब्बारे लीजिए, इन्हें हवा में लटकाइए। क्या इनमें किसी प्रकार का कोई बल लग रहा है? नहीं। अब एक गुब्बारे को हाथ में पकड़कर किसी ऊनी कपड़े के साथ रगड़ दीजिए। अब इसे दूसरे गुब्बारे के पास फिर से लटकाइए। अब आप देखेंगे कि यह गुब्बारा दूसरे गुब्बारे को अपनी ओर खींचता है। इसका अर्थ हुआ कि इन दोनों गुब्बारों के बीच कोई बल लग रहा है। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ऊनी कपड़ों के साथ रगड़ने पर गुब्बारा आवेशित हो गया और उसने दूसरे अनावेशित गुब्बारे को अपनी ओर खींच लिया। बच्चों, एक आवेशित वस्तु के द्वारा किसी दूसरी अनावेशित या आवेशित वस्तु पर लगाया गया बल स्थिर वैद्युत बल कहलाता है और स्थिर वैद्युत बल भी असंपर्क बल का ही उदाहरण है, क्योंकि यह बल वस्तुओं के संपर्क में न होने पर भी कार्य करता है। तो इस प्रकार असंपर्क बल तीन प्रकार के हैं: चुंबकीय बल, गुरुत्वाकर्षण बल और स्थिर वैद्युत बल। चलिए बच्चों, अब हम दाब के बारे में पढ़ते हैं। दाब किसे कहते हैं? जब आप कील को हथौड़े के साथ ठोकते हैं तो शीर्ष चपटे सिरे पर ठोकते हैं और कील का नुकीला सिरा हथौड़े के साथ लगाए गए बल के कारण दीवार में चला जाता है।
यदि आप इस कील को उल्टा कर कर हथौड़े से चोट करें तो क्या कील दीवार में जाएगी? यदि आप नुकीले सिरे पर बल लगाकर चपटे सिरे को बार-बार हथौड़े से ठोकेंगे, तब भी यह कील दीवार में नहीं जाएगी। इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि नुकीले सिरे ने दीवार पर अधिक दाब लगाया। चाहे दोनों ही परिस्थितियों में बल एक जैसा लगा हो, परंतु यह बल अलग-अलग क्षेत्रफल पर लगाया गया। कील के नुकीले सिरे का क्षेत्रफल उसके दूसरे सिरे के क्षेत्रफल से काफी कम है। इसलिए बच्चों, क्षेत्रफल और दाब के बीच एक संबंध निकलता है। दाब बराबर बल बटा क्षेत्रफल जिस पर यह लगता है। तो दाब इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाला बल है। दाब का मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, लेकिन एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक ब्लेज पास्कल के सम्मान में दाब की इकाई को पास्कल भी कहा जाता है। बच्चों, दाब क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। व्युत्क्रमानुपाती का अर्थ है यदि बल कम क्षेत्रफल पर लगेगा तो दाब अधिक होगा और यदि बल अधिक क्षेत्रफल पर लगता है तो दाब कम होगा। इसी कारण नुकीले सिरे पर हथौड़ा मारने पर कील दीवार में नहीं गई, क्योंकि कील के चपटे सिरे का क्षेत्रफल अधिक है और क्षेत्रफल अधिक होने के कारण दाब कम लगा। आपने देखा होगा कि जब हम सब्जियां या फल काटते हैं तो चाकू बहुत तीखा होना चाहिए। यदि किसी कुंठित चाकू से सब्जियां या फल काटने का प्रयास किया जाए तो वह आसानी से नहीं कटेंगी, क्योंकि कुंठित चाकू का क्षेत्रफल तीखे चाकू की तुलना में अधिक होता है तो कम लगता है।
दाब
बच्चों, यह बल हम सतह के लंब रूप में लगाते हैं। आपको इसका एक और उदाहरण देते हैं। आपने अपने स्कूल बस्तों की लड़ियों को देखा होगा, वह काफ़ी चौड़ी होती हैं। तो अब आप बताइए कि आपके स्कूल बस्तों की लड़ियाँ इतनी चौड़ी क्यों होती हैं?
जी हाँ, बिल्कुल सही। चौड़ी होने के कारण उनका क्षेत्रफल बढ़ जाता है और क्षेत्रफल बढ़ने के कारण कम लगता है।
दाब
बच्चों, चलिए अब हम द्रव लगने वाले बल के बारे में बात करते हैं।
द्वारा
द्रव बर्तनों की दीवारों और तल के ऊपर दाब डालते हैं। यदि हम द्रवों को अलग-अलग परतों में देखें तो कई महत्वपूर्ण तथ्य सामने आएंगे। मान लीजिए हम किसी द्रव को पांच परतों में बांट देते हैं। बच्चों, आप देखेंगे कि दूसरी परत पहली परत का भार उठा रही है, तीसरी परत दूसरी और पहली परत का भार उठा रही है। इसी प्रकार चौथी और पांचवी परत ऊपर वाली परतों का भार उठा रही हैं। तो इनसे हमें क्या पता चलता है? इनसे हमें यह पता चल रहा है कि निचली परतों पर ऊपर वाली परतों की तुलना में दाब अधिक होता है। सबसे ऊपर वाली परत में दाब सबसे कम और सबसे नीचे वाली परत में दाब सबसे अधिक होता है। इसे समझने के लिए आप एक प्लास्टिक की बोतल लीजिए, इसे पानी से भर दीजिए। अब इस बोतल में सबसे ऊपर वाली परत के पास छेद करिए। आप देखेंगे कि इस छेद में से पानी बाहर आने लगता है। अब नीचे की परतों के पास भी छेद करिए। देखिए, क्या पानी हर छेद से बराबर दूरी पर गिर रहा है? नहीं, निचले छेदों से निकला हुआ द्रव या पानी ऊपरी छेदों से निकले हुए पानी की तुलना में ज़्यादा दूरी पर जाकर गिरता है। इससे यह सिद्ध होता है कि द्रव नीचे की परतों पर अधिक दाब डालता है और ऊपर की परतों पर दाब कम लगता है। बच्चों, अब हम वायुमंडलीय दाब के बारे में पढ़ते हैं। हम जानते हैं कि हमारे चारों ओर वायु का एक आवरण है। वायु के इस आवरण को वायुमंडल कहा जाता है और इस वायुमंडल में उपस्थित वायु के द्वारा लगाए गए दाब को वायुमंडलीय दाब कहते हैं। क्योंकि वायुमंडल पृथ्वी के तल से कई किलोमीटर ऊपर तक फैला हुआ है तो वायुमंडलीय दाब काफ़ी अधिक मात्रा में हम पर लगता है। तो इस वायुमंडलीय दाब के भार के नीचे हम दबकर पिचक क्यों नहीं जाते? इसका कारण है कि हमारे शरीर के अंदर का दाब भी वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है और यह बाहर के दाब को निरस्त कर देता है। चलिए बच्चों, अब हम इस पाठ की दोहराई करते हैं। प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। बल सदैव दो वस्तुओं के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण लगता है। द्रव और गैस बर्तनों की दीवारों पर दाब डालते हैं। हमारे चारों ओर की वायु के द्वारा लगाए गए दाब को वायुमंडलीय दाब कहा जाता है। आइए बच्चों, अब हम कुछ रिक्त स्थान देखते हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इनके उत्तर दे पाएंगे। यदि किसी वस्तु पर विपरीत दिशा में लगने वाला बल बराबर हो तो उस पर लगने वाले कुल बल का मान क्या होगा? जी हाँ, शून्य होगा, ज़ीरो होगा। यदि किसी वस्तु पर दोनों तरफ से बराबर बल लगाया जाए तो कुल बल का मान ज़ीरो होगा। किसी अनावेशित वस्तु पर किसी आवेशित वस्तु के द्वारा लगाए जाने वाले बल को क्या कहा जाता है? जी हाँ, स्थिर वैद्युत बल। द्रव बर्तन की दीवारों पर समान गहराई पर क्या डालते हैं? जी हाँ, समान दाब डालते हैं। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये अध्याय बल और दाब खत्म होता है। मुझे उम्मीद है ये आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा। बच्चों, आप पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और खुश रहिए। धन्यवाद।